हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Dry potato masala. ये बहुत ही चटपटा बन के रेडी होती है और बहुत जल्दी बन जाता है। आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना पड़ेगा, तुरंत ये बन जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही पैन गरम कर लिया है और यहाँ पर हम डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल वन टीस्पून डाल रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। तो ऑयल को गर्म होते हुए हम यहाँ पर डाल देंगे सरसों। सरसों को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद यहाँ पर डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरा को भी क्रैकल होने देंगे। उसके बाद यहाँ पर डालेंगे हाफ टी स्पून ये धनिया। धनिया को मैंने कूट के लिया है और यहाँ पर करी पत्ता मैंने चॉप करके ले लिया है। इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे और अभी हम यहाँ पर डाल देंगे हींग हाफ टी स्पून और इसको भी थोड़ा सा भून लेते हैं। और सभी INGRIDIENTS को मैंने छोटा वाला चम्मच से मेजर किया है, तो बहुत ही कम लिया है मैंने। तो यहाँ पर अभी बॉईल किया हुआ आलू को डाल देंगे। मैं तीन आलू को बॉईल कर लिया था और इसको इससे छिलका निकाल के इसे कट कर लिया है छोटे छोटे पीस में और इसको भून लेना है दो से तीन मिनट के लिए। तो यहाँ पर देखिए मेरा आलू भून चुका है अच्छी तरीके से। मैंने तीन मिनट के लिए इसको भून लिया। अभी हम मसाला ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon jeera powder, half teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, वन पिंच के जैसा होगा गरम मसाला। और लास्ट में हम डाल देंगे आमचूर पाउडर हाफ टी स्पून और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लीजिए और इसको मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए इसको भून लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन चली जाए और अच्छे से ये मसाला आलू के साथ कोट हो जाए, आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर और चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, ढक लेंगे इसको और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको भूनना है। तो यहाँ पर देखिए आलू अच्छी तरह से भून गया है और ये चटपटा वाला आलू बनके रेडी हो चुका है। आपके पास धनिया पत्ता है तो धनिया पत्ता से भी गार्निश कर लीजिए और ये चटपटा वाला आलू Dry potato masala बनके रेडी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching. Thank you.